दोस्तो अगर आप भी चाहते हो कि भारते टीम पाकिस्तान के खिलाफ एश्याकप का मैच जीते तो वीडियो को जरूर लाइक किजिएगा दोस्तो नेपाल की टीम को 238 रन से ख़देड देने के बाद पाकिस्तान के कप्तान बाबाराजम ने 1500 रन जड़ने के घमंड में भारत के लिए फिर भी कह गई कुछ ऐसा कि सुनकर पूरा देश कर रहा है सलाम तो दोस्तो आखिर क्या बोले बाबाराजम वो तो वीडियो में दिखाएंगे लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि रोहित शर्मा बाबाराजम विराट कोली सूरकुमार यादव रिंकू सिंग में से कौन अच्छा बल्लेबाज है अपनी किमती राए हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा तो चलिए अब आपका जदा समय ना लेते हुए शुरू करते हैं वीड रन बनाए और दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि यहाँ पर पाकिस्तान के लिए जब फकर जमान और इमामुलहक ने पारी की सुरुआत की थी तो यहाँ पर 14 रन बनाकर मात्र फकर जमान आउट हो चुके थे तो वहीं इमामुलहक ने 5 रन की पारी खेली लेकिन फिर बाबा राजम और मुहम्मद रिजवान ने टीम को संभाला जा इस बीच बाबा राजम ने शतक जड़ते हुए 151 रन बनाए और अपनी पारी में 14-4 चार छक्के भी लगाए तो वहीं मुहम्मद रिजवान ने 44 रन की पारी खेली बाकी बाद में 71 गिंदो पर सतक जड़कर 109 रन की पारी इफ्तकार एहमद के बल्ले से देखने के लिए मिली जिसके चलते पाकिस्तान की टीम नेपाल के आगे 342 रन पर पहुँच पाई हाला कि शुरुआती 30 ओवर में तो नेपाल की टीम ने पूरी तरह से दवाव पाकिस्तान के उपर बना रखा था लेकिन पाल की टीम ने आपने 10 विकेट मात्र 104 रन के कुल स्कोर पर ही गवा दिये और पाकिस्तान की टीम ने पहला ही एशा कप का रोमांचक मुकाबला 238 रन से अपने नाम कर लिया और दोस्तों यह मुकाबला जीत लेने के बाद अब एशा कप की पॉइंच टेवल में पाकिस् भारतिय टीम के उपर कहने से कहां चूकने वाले थे उन्होंने भारत और पाकिस्तान के बीच अगले मुकाबले की बात करी और ऐसा कुछ कह दिया कि सुनकर पूरा भारत देश बॉक ला गया जी हां दोस्तों यहां पर बाबाराजम कहते हैं कि नेपाल की टीम को 238 रन से ह हराने के बाद मैं बहुत खुश हूँ हर टीम चाहती है कि अगर वो अपने गड़ में किसी टूर्नामेंट की शुरुआत करे तो ऐसी ही पहली जीत हासिल करे इस जीत के बाद हमारे बल्लेबाजों और गेंदवाजों में काफी कॉन्फिडेंस आएगा उनका आत्म सम्मान बढ़ेगा और जिसके बल्लबूते पर हम भारतिय टीम को हराने का दमखम रखेंगे तो वहीं आगे बाबाराजम कहते हैं कि अगला मुकाबला जो भारत के खिलाफ हमारा होने जा रहा है वो हमारी टीम के लिए जीतना बेहदी जरूरी है और उस मैच में जीतना ही हमारे लिए एशा कप को जीत लेने के बराबर होगा हम भारत को कोई कमजोर टीम नहीं कह रहे हैं हम जानते हैं कि रोहित शर्मा विराट कोली सूरे कुमार यादव हार्दिक पांडिया जड़ेजा जैसे बल्लेबाज उनकी टीम में मौजूद है लेकिन इस बार हम भारत को बता और इस बार हमने विराट कोली को ही आउट करने की पूरी प्लानिंग तयार कर ली है और इस बार भारत के खिलाफ हमें किसी भी हाल में जीत दर्ज करनी है और सूपर चार में फिर मौका भी पाना है और फिर भारत को हरा कर इस टूर्नामेंट से ही भार कर देंगे और दोस् तबी क्या मानते हैं कि बाबार आजम ने जो कहा है वो बिल्कुल सही है फिर गलत अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा